हेलो एवरीवन, मेरा नाम है तरुण, आप देख रहे हैं Pathshala Rishikesh. कैसे आप सब लोग? होप करता हूं आप सब ठीक होंगे। और आज हमारा है Day-4 उत्तराखण्ड पुलिस की तैयारी का। ऋषिकेश के साथ जुड़े रहिए और पाइए अपनी उत्तराखण्ड पुलिस के परीक्षाओं में कामयाबी। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं, अभिनव बारामिहिर की उपाधि किसे दी गई थी? ठीक है, चार ऑप्शन आपके पास है, आपको कोशिश करनी है कि आप मेरे से पहले आंसर दे सकें। ठीक है, मुकुंद राम बर्तवाल, डी डी शर्मा, चार ऑप्शन है आपके पास। आंसर बनेगा इसका ऑप्शन ए, सीधा और सरल, मुकुंद राम बर्तवाल। इन्हें एक और उपाधि दी गई है जो है कौन सी? देवज्ञ। ठीक है, देवज्ञ की उपाधि दी गई है। और ये जो उपाधि है अभिनव बारामिहिर की, ये किसने दी थी? तो ये दी थी इन्हें भारतीय ज्योतिष अनुसंधान संस्थान ने। ठीक है ना, अनुसंधान संस्थान ने ये उपाधि इन्हें दी थी। और अभिनव बारामिहिर, और ये मतलब, अ, संस्कृत और ज्योतिष के बहुत ही बड़े ज्ञानी थे। लगभग एक लाख श्लोकों, एक लाख छोटी बात नहीं होती है, बहुत बड़ी बात है। लगभग एक लाख श्लोकों को इन्होंने लिखा था। ठीक है, काफी पुस्तकें भी लिखी इन्होंने, लगभग बाईस पुस्तकें इनकी प्रकाशित भी हुई थी। राज्य योजना आयोग का गठन हुआ। ठीक है, ये काफी अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आने के बहुत चांसेस रहते हैं ऐसे क्वेश्चंस के। चार ऑप्शन आपके पास है और आंसर बनेगा इसका फिर से ऑप्शन ए, इक्कीस मार्च दो हज़ार एक। निम्न में से कौन सा ताल उत्तराखंड के कुमाऊं क्षेत्र में स्थित नहीं है? भीमताल, नौकुचिया, चार ताल है आपके। आंसर बनेगा, देखिए मैं कोशिश करूंगा कि आपको आंसर जल्दी बताऊं और साथ ही साथ उससे जुड़े हुए कुछ फैक्ट बताऊं ताकि एक के साथ चार क्वेश्चन तैयार हो। ठीक है, तो आंसर बनेगा आपका ऑप्शन ए, डोडी ताल, जो स्थित है कहाँ आपका? उत्तरकाशी में। ठीक है ना, और यहां से निकलती है नदी जिसका नाम है अस्सी गंगा, अस्सी गंगा। ठीक है, और ये जो ताल है ये ब्राउन ट्राउन मछली, ब्राउन ट्राउन, ठीक है, ब्राउन ट्राउन मछली के लिए काफी प्रसिद्ध है। बात करते हैं भीमताल की, तो नैनीताल का सबसे बड़ा ताल, सॉरी कुमाऊं का सबसे बड़ा ताल जो नैनीताल में अवस्थित है। नौकुचिया की बात करेंगे तो नौकुचिया सबसे गहरा है। ठीक है, सबसे गहरा। बात करें खुरपा ताल की, ये भी नैनीताल में ही है। और इसका जो मतलब बनावट है वो किसकी तरह है? तो यह है जानवर के खुर की तरह, जानवर के खुर की तरह इसकी बनावट है। तो सबसे बड़ा, सबसे गहरा। भीमताल कमल कड़ी के लिए बहुत प्रसिद्ध है, कमल कड़ी, ठीक है ना, कमल ककड़ी भी बोला जाता है, कमल कड़ी के लिए बहुत। नौ कोनों वाला ताल है ये, नौ कोनों वाला, ठीक है। और भीमताल कैसा है? तो यह है त्रिकोण, त्रिकोण। भीमताल के पास भीमेश्वर महादेव का मंदिर है, भीमेश्वर महादेव। जो नौकुचिया ताल है यह ये पंछियों के लिए, पक्षी जो होते हैं विदेशी पक्षियों के लिए बहुत ज्यादा अच्छा ताल है नौकुचिया ताल। यहाँ पर इसे जो कहते हैं सनत कुमार, सनत कुमार भी कहा गया है स्कंद पुराण या फिर किसी एक पुराण में कहा गया है इसे। उत्तराखंड की पश्चिमी सीमा पर कौन सी नदी बहती है? ठीक है, पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण बहती है। तो हम देखिए बात करेंगे यहाँ पर प्राकृतिक सीमाओं की जो बनाती है उत्तराखंड को, पूर्व पश्चिम उत्तर और दक्षिण। तो उत्तराखंड की पूर्व प्राकृतिक सीमा बनाई जाती है काली नदी द्वारा, पश्चिम सीमा बनाई जाती है टॉन्स नदी द्वारा, ठीक है, यहां लगती है तिब्बत या फिर हिमालय द्वारा उत्तर में, और दक्षिण में उत्तर प्रदेश का भाबर क्षेत्र, उत्तर प्रदेश का भाबर क्षेत्र। तो आंसर इसका बनेगा ऑप्शन बी आपका टॉन्स। देवरिया ताल स्थित है रुद्रप्रयाग, अल्मोड़ा, नैनीताल या फिर चमोली। तो ये स्थित है आपका रुद्रप्रयाग में देवरिया ताल। काफी बहुत ही अच्छा सुंदर ताल है, इसके साइड में कैंपिंग भी की जाती है। उखीमठ से थोड़ा सा ऊपर और तुंगनाथ से भी काफी करीब पड़ता है देवरिया ताल। निम्न में से किस ताल में महात्मा गांधी की अस्थियां बिखेरी गई थी जिसके कारण अब इसका नाम गांधी ताल है? चोराबाड़ी, यमताल, आंचरी ताल या फिर सिद्ध ताल। तो चोराबाड़ी ताल में बहाई गई थी गांधी की अस्थियां, जिसे सरवदी ताल भी कहा जाता है। कौन सा ताल? सरवदी ताल, ठीक है, सरवदी ताल भी कहा जाता है। गांधी जी की अस्थियां बहाई थी। बात करेंगे हम यमताल की, तो यमताल पड़ता है आपका टिहरी में, ठीक है। आंचरी ताल आपका पड़ता है चमोली में, फूलों की घाटी की तरफ, ठीक है। निम्नलिखित में से किस ताल की गहराई सबसे अधिक है? मतलब गढ़वाल का सबसे गहरा ताल भी इसे कहा जाता है। कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन ए सहस्त्र ताल, ठीक है। स्लीपिंग लेडी के नाम से किसे जाना जाता है? जोशीमठ, गोपेश्वर, चंपावत या फिर नैनीताल। तो जोशीमठ को स्लीपिंग लेडी के नाम से जाना जाता है। जैसे बहुत बार एक क्वेश्चन और बनता है कि किलर माउंटेन, किलर माउंटेन किसे कहा जाता है? किलर माउंटेन, तो किलर माउंटेन कहा जाता है आपका नंदा देवी को, ठीक है, नंदा देवी को। निम्न में से किस झील में सदैव बर्फ जमी रहती है? अंधेरी ताल, यम ताल, लिंगा ताल या फिर महासर ताल। तो यम ताल जो आपका टिहरी में अवस्थित है, इसमें सदैव क्या होती है? बर्फ जमी रहती है। बात करेंगे लिंगा ताल की, तो ये कहाँ है? तो यह आपका फूलों की घाटी चमोली के पास। महासर ताल की बात करेंगे तो कटोरे नुमा आकार है इसका। कैसा? कटोरे नुमा आकार है महासर ताल का, और इसे भाई बहन का ताल भी कहा जाता है, भाई बहन का ताल। रूपकुंड झील किस जिले में स्थित है? टिहरी गढ़वाल, चमोली, उत्तरकाशी या फिर नैनीताल। काफी प्रसिद्ध है, उत्तराखंड ही नहीं, देश ही नहीं, यहाँ तक कि विदेशों में भी प्रसिद्ध है हमारे यहाँ की रूपकुंड झील, ठीक है। और ये अवस्थित है आपका चमोली में। इसे रहस्यमयी ताल, रहस्यमयी ताल, ठीक है, और क्या कंकाली ताल, कंकाली ताल भी कहा जाता है। बात करेंगे तो यहाँ पे कंकाल है तो कहा जाता है कि राजा यश धवल थे एक, राजा यश धवल और उनकी रानी बल्पा, रानी बल्पा तथा उनके सैनिकों के कंकाल है जो यहाँ पर पड़े हुए हैं। रूपकुंड को कह सकते हैं पहचान दिलाने की जो श्रेय जाता है वो जाता है स्वामी, स्वामी प्रणवानंद को, प्रणवानंद को, ठीक है ना। अब ऐसे याद करेंगे कि उन्होंने प्रण लिया, प्रणवानंद ने प्रण लिया कि रूपकुंड जैसी फेमस जगह को, बहुत अच्छी जगह को विस्तार करेंगे, दुनिया के सामने लाएंगे। उत्तराखंड के किस जिले में मूल निवासी, मूल निवासी दिवस मनाया गया? तो कुछ समय पहले मूल निवासी दिवस मनाया गया था, आपका ऑप्शन ए चमोली में। गोलू देवता के पिता का नाम क्या था? झालूराई, मालूराई, राता श्याम या इनमें से कोई नहीं। गोलू देवता द गॉड ऑफ जस्टिस, ठीक है, न्याय के देवता कहा जाता है, न्याय के देवता कहा जाता है गोलू देवता को, ठीक है। और इनके पिता का नाम था झालूराई, ठीक है। झालूराई कत्यूरी वंश से संबंधित है। कौन? गोलू देवता, कत्यूरी वंश, ठीक है ना। तो ये भी क्वेश्चन बनता है कि किस वंश के थे और न्याय के देवता किसे कहा जाता है। अलकनंदा का उद्गम स्थल है मिलम, सतोपंथ, बंदरपूंछ या गोमुख। तो अलकनंदा जो निकलती है आपकी वो निकलती है ऑप्शन बी। सतोपंथ से, बंदरपूंछ से निकलती है आपकी यमुना, और गोमुख से निकलती है कौन सी? भागीरथी, ठीक है, भागीरथी। मिलम से मिलम नदी निकलती है और एक और नदी भी निकलती है इससे। निम्नलिखित में कौन एक अलकनंदा नदी की सहायक नदी नहीं है? धौलीगंगा, शारदा नदी, मंदाकिनी या फिर पिंडर। तो ऑप्शन बनेगा सीधा सीधा शारदा, शारदा यानी काली, ठीक है। ये कैसे हो जाएगी? ये अलकनंदा की सहायक हो ही नहीं सकती। धौलीगंगा कहाँ मिलती है? तो ये मिलती है विष्णु प्रयाग में। मंदाकिनी मिलती है रुद्रप्रयाग में, और पिंडर मिलती है कहाँ? कर्णप्रयाग में, कर्णप्रयाग में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, जोगिन चोटी किस जनपद में स्थित है? उत्तरकाशी, हरिद्वार, पौड़ी या फिर अल्मोड़ा। जोगिन चोटी काफी प्रसिद्ध जगह है और ये स्थित आपके उत्तरकाशी में। कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान किन दो नदियों नदी तटों के मध्य स्थित है? ठीक है ना, रामगंगा कोसी, कोसी काली, कोसी यमुना या गंगा कोसी। तो रामगंगा और कोसी के मध्य अवस्थित है कॉर्बेट नेशनल पार्क, जिसकी स्थापना हुई थी 1936 में। 520 वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। सबसे पहले इसका नाम रामगंगा नेशनल पार्क ही रखा गया था, ठीक है, लेकिन आजादी के बाद पड़ा क्या? Corbett national park. सबसे ज्यादा पर्यटक यहीं पर आते हैं, इसी नेशनल पार्क में आते हैं सबसे ज्यादा पर्यटक कॉर्बेट नेशनल पार्क में। 1973 में टाइगर प्रोजेक्ट भी चलाया गया था यहाँ पर। अगला क्वेश्चन, कोसी नदी का उद्गम स्थल है धार पानी धार, नैनीताल की पहाड़ियां, चौबंसी पट्टी है, चौगट पट्टी। तो धार पानी धार बागेश्वर के पास स्थित है, वहां से निकलती है आपकी कोसी नदी। उद्गम याद करते हुए चलेंगे।
ये थोड़े से ही क्वेश्चन है, अगर आप लोगों ने इनको ध्यान से पढ़ा, अच्छे से पढ़ा, तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि सफलता आपके कदमों में होगी। ठीक है, तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उत्तराखंड में सर्वोच्च शिखर नंदा देवी की ऊंचाई समुद्र तल से है, मीटर कितनी है? चार ऑप्शन आपके पास है और ये चारों ही ऑप्शन उत्तराखंड के पर्वतों की हाइट है। तो सबसे पहले हम आंसर देखेंगे तो आंसर बनेगा ऑप्शन बी 7817। आप बात करेंगे ऑप्शन ए की तो यह है कॉमेट पर्वत की हाइट। किसकी? कॉमेट की हाइट। बात करेंगे सी ऑप्शन तो यह है नंदा देवी पूर्वी, नंदा देवी पूर्वी। और बात करेंगे इसकी तो यह है हाइट किसकी? माणा पर्वत की। ठीक है, किसकी? माणा पर्वत की। निम्नलिखित ग्लेशियर में किसकी ऊंचाई समुद्र तल से सबसे अधिक है? पॉन्टिंग, मिलम, पिंडारी या फिर गंगोत्री। तो देखिए गंगोत्री ग्लेशियर सबसे लंबा सबसे बड़ा ग्लेशियर उत्तराखंड का, इसी की ऊंचाई सबसे ज्यादा है समुद्र तल से। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं अगर आप हमारे साथ जुड़े रहे और कंटिन्यू प्रैक्टिस करते रहे तो आप जरूर सफलता पाएंगे। घबराना नहीं है, डरना नहीं है। मैं आपको विश्वास दिला रहा हूं कि कुछ दिन की मेहनत और आपकी सफलता जरूर आपके कदमों में होगी। ठीक है ना। वर्दी, जो जिस वर्दी के लिए आप इतनी मेहनत कर रहे हैं, दिन रात पढ़ाई भी साथ में फिजिकल भी, वो आपकी जरूर होगी। निम्न में से कौन सा हिमनद पिथौरागढ़ जिले के अंतर्गत स्थित नहीं है? मिलम, पॉन्टिंग, नामिक या फिर कफनी। तो आंसर बनेगा सीधा सीधा कफनी ग्लेशियर। कफनी ग्लेशियर आपका स्थित है कहाँ? बागेश्वर में। ठीक है, कहाँ है? बागेश्वर में। पिंडारी हिमनद किस जिले में अवस्थित है या स्थित है? पिथौरागढ़, बागेश्वर, उत्तरकाशी, चमोली। तो यह है आपका बागेश्वर में। यहां से नदी निकलती है कौन सी? पिंडर। और कहा जाता है पिंडर एकमात्र ऐसी नदी, अलकनंदा की सहायक नदी जिसका उद्गम कुमाऊं से है। ठीक है, ये भी एक अलग क्वेश्चन बनता है कि अलकनंदा की एकमात्र सहायक नदी जिसका उद्गम कुमाऊं से है, तो वह है पिंडर, पिंडारी ग्लेशियर से जो बागेश्वर में है। उत्तराखंड राज्य के हिमनदों को सर्वाधिक खतरा किससे है? ग्रीन हाउस गैस, अमल, ये, ये चार ऑप्शन आपके पास है। आंसर बनेगा सीधा सीधा ऑप्शन ए, ग्रीन हाउस गैसों से। क्यों? ग्रीन हाउस गैसेस ही ग्लोबल वार्मिंग का सबसे बड़ा कारण है। ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है तो जो हमारी ओजोन लेयर है वो पतली हो रही है और सनलाइट ज्यादा हमारे पृथ्वी तक आ रही है, जिस वजह से ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं। श्रृंगकंठ क्या है? चार ऑप्शन है आपके पास और श्रृंगकंठ है एक दर्रा जो उत्तरकाशी और हिमाचल के बीच है, उत्तरकाशी और हिमाचल के बीच है। घाघरा नदी का उद्गम स्थल है चुंग हिमनद, मिलंग हिमनद, शिवालिक पहाड़ी या सुरकंडा पहाड़ी। तो चुंग हिमनद से निकलती है घाघरा नदी जो गंगा की सहायक नदी है। किसकी सहायक नदी है? गंगा की, लेकिन उत्तराखंड में नहीं, ये गंगा बाहर मिलती है। घाघरा नदी किससे?
गंगा से, ठीक है। तिब्बत, दक्षिणी तिब्बत के आसपास एक जगह है जहां पर चुंग हिमनद है, वहां से निकलती है। निम्नलिखित में से किस ताल का पानी उबलता हुआ है? भेग ताल, बधानी ताल, वेणी ताल या फिर बया ताल। तो फांच कंडी बया ताल, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर बनेगा। कौन सा? फांच कंडी बया ताल उत्तरकाशी में स्थित है, ठीक है, उत्तरकाशी। हेमकुंड लोकपाल के किनारे सिखों के किस गुरु ने तप किया था? गुरु गोविंद सिंह, गुरु अर्जुन देव, गुरु हरगोविंद सिंह या गुरु अंगद? तो गुरु गोविंद सिंह सिखों के दसवें गुरु ने यहाँ पर तप किया था। हेमकुंड साहिब के नाम से बहुत ही प्रसिद्ध गुरुद्वारा है, सिखों का बहुत ही पवित्र धार्मिक स्थल है। यहाँ पर इसी से थोड़ा सा दूर लक्ष्मण जी का एक मंदिर भी है, जहां पर माना जाता है कि लक्ष्मण जी ने तपस्या की थी और वहीं से एक नदी निकलती है जिसका नाम है लक्ष्मण गंगा, ठीक है। सात पहाड़ियों से घिरा हुआ है हेमकुंड जो स्थान है। निम्नलिखित में से वराहशिला, ठीक है ना, किस जनपद में है? बारहशिला या फिर वराहशिला किस स्थान पर है? टिहरी, उत्तरकाशी, केदारनाथ या फिर बद्रीनाथ। तो बद्रीनाथ में स्थित है, पांच शिलाओं में से एक है वराहशिला, ठीक है ना, मार्कंडे शिला, मार्कंडे शिला, नारद शिला, ठीक है, और वराहशिला, मार्कंडे शिला, नारद शिला और दो शिलाएं और है, पांच शिलाएं बद्रीनाथ में स्थित है। मनीष सनवाल किस खेल से संबंधित है? शतरंज, बैडमिंटन, वॉलीबॉल या फिर ताइक्वांडो। तो मनीष सनवाल उत्तराखंड के एक खिलाड़ी हैं जिनका संबंध है ऑप्शन बी ताइक्वांडो से, ठीक है। मनीष सनवाल, अब मधुमिता बिष्ट बहुत हो चुकी है, ठीक है, और बहुत सारे खिलाड़ी हैं जो बहुत ज्यादा हो चुके हैं। अब थोड़े नए नाम याद करने की कोशिश करो। तो मनीष सनवाल, मनीष सनवाल का संबंध ताइक्वांडो से। निम्नलिखित में कौन सा एक नगर नदियों के संगम पर स्थित है? रुद्रप्रयाग, कर्णप्रयाग, देवप्रयाग, ये सभी सही हैं। तो रुद्रप्रयाग, देवप्रयाग, कर्णप्रयाग तीनों ही प्रयाग है, तो ऑप्शन डी सभी सही है। कुमाऊं और नेपाल को कौन सी नदी अलग करती है? गंगा, पिंडर, यमुना, काली। तो बताया पूर्वी प्राकृतिक सीमा उत्तराखंड की बनाई जाती है ऑप्शन डी काली नदी द्वारा। निम्न में से कौन सा लोकगीत अनुभूति प्रधान गीत है? पौड़ा, बैर, झोड़ा या फिर भगनौल। तो भगनौल गीत जो है आपका क्या है? अनुभूति प्रधान गीत है। बात करेंगे झोड़ा की, तो झोड़ा क्या है? माघ के महीने में गाया जाता है, समूह नृत्य गीत है। बैरनीद तर्क प्रधान गीत है। कैसा है? तर्क प्रधान गीत, तर्क प्रधान गीत है। इसमें क्या होता है, एक जो व्यक्ति होता है वो तर्क वितर्क होता है इसमें, और जिसका पॉइंट ज्यादा होता है वो हावी होते होते जीत जाता है। पौड़ा भोटिया द्वारा किया जाता है, जो सरो नृत्य की तरह होता है। किसकी तरह? सरो और कुमाऊं में होने वाले छोलिया की तरह नृत्य है जो भोटिया द्वारा किया जाता है।
कुमाऊं में पौराणिक गाथाओं को किस नाम से जाना जाता है? जागर, मालूशाही, रमोल या फिर भड़ो। जागर नाम से जाना जाता है कुमाऊं में पौराणिक गाथाओं को। किसाऊ बांध किस नदी पर निर्माणाधीन है? बहुत ही आसान क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, बहुत ज्यादा चांसेस भी है एग्जाम में आने की। तो किसाऊ बांध अवस्थित है आपका टोंस नदी पर। उत्तराखंड का सर्वाधिक उच्च पर्वत शिखर नंदा देवी किस जनपद में स्थित है? तो सर्वाधिक उच्च शिखर नंदा देवी ये सबको पता है और यह है आपका चमोली में। भागीरथी नदी निकलती है गौमुख, गंगोत्री, तपोवन या फिर विष्णु प्रयाग। तो भागीरथी निकलती है आपकी गौमुख से। विरही गंगा के अवरुद्ध होने से बनी गौना झील कितने वर्षों तक थी? चौरासी, बासठ, उनपचास या सतहत्तर। उत्तराखंड के किसी एग्जाम में भी, मुझे अभी ध्यान नहीं रहा कौन सा एग्जाम था, पर किसी एग्जाम में ये क्वेश्चन आ भी चुका है और आंसर है इसका ऑप्शन बी बासठ वर्षों तक। ठीक है, लेकिन बहुत बार क्या होता है कि आप अगर क्वेश्चन चेक करेंगे तो आ, मतलब आप मिलाएंगे कि कब झील बनी थी और कब टूटी थी, तो इसके हिसाब से आंसर सतहत्तर वर्ष भी बनता है, पर आयोग के अनुसार बासठ वर्ष है आंसर, तो हम बासठ ही मानकर चलते हैं। राज्य का कब्रिस्तान किसे कहा जाता है? देहरादून, रुड़की, हरिद्वार या फिर पिथौरागढ़। तो ऑप्शन सी हरिद्वार को कहा जाता है राज्य का कब्रिस्तान। क्यों? क्योंकि गोरखाओं के समय पर ये क्या था? दासों का बिक्री केंद्र। दस दस बारह बारह रुपए में गढ़वाल और कुमाऊं के लोगों को बेच दिया जाता था गोरखाओं द्वारा, तो दुर्गति हो जाती थी, बहुत ही बुरी दशा होती थी, यहाँ पर लोग मर जाते थे बिना खाने बिना पानी के, तो कब्रिस्तान जैसा हो गया था, इसलिए हरिद्वार को कहा जाता है। किस स्थान से भागीरथी को गंगा के नाम से जाना जाता है? बहुत हल्का क्वेश्चन, मैं वो क्या बोल रहा हूं, हमेशा टफ क्वेश्चन ही नहीं आएंगे, हल्के क्वेश्चन भी आएंगे, तो उनकी भी प्रैक्टिस करनी है। टफ तो हर कोई नहीं करेगा, लेकिन आसान हर कोई कर रहा है, तो आसान बिल्कुल भी नहीं छोड़ने हैं, आसान तो करने हैं। और आंसर क्या बनेगा इसका? तो बनेगा देवप्रयाग। हेमकुंड झील घिरी हुई है, अगर आप पीछे देखें तो मैंने पीछे बता चुका हूं हेमकुंड झील कितने से घिरी है, तो सात पहाड़ियों से घिरी हुई है हेमकुंड झील। निम्न में से कौन व्यक्ति मुक्केबाजी से संबंधित नहीं है? धर्मचंद, पुष्कर भंडारी, ललित प्रसाद या नरेंद्र बिष्ट। तो पुष्कर भंडारी ऑप्शन बी इसका सही उत्तर होगा। पुष्कर भंडारी का संबंध किससे है? तो यह है फुटबॉल से। ठीक है, काली नदी का उत्तराखंड में प्रवाह पथ कहां से कहां तक है? मतलब कहां से शुरू होती है कहां तक जाती है? तो लिपुलेख से निकलती है और टनकपुर में राज्य से बाहर हो जाती है। ऑप्शन सी सही उत्तर। काली नदी को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? काली नदी को दूसरा नाम है ऑप्शन डी शारदा, और पुराणों में इसके जल को पवित्र पवित्र नहीं माना गया है, पवित्र नहीं माना गया है। जाह्नवी नदी किस मुख्य नदी से संबंधित है? जाह्नवी या फिर दूसरा नाम जाड़ गंगा। अब आप बहुत से लोगों का आंसर आ गया होगा, यह है ऑप्शन बी भागीरथी की सहायक नदी। ये भी यूके ट्रिपल एस एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है।
ब्रह्म कमल पर डाक टिकट जारी हुआ, चार ऑप्शन आपके पास है और आंसर बनेगा उन्नीस सौ बयासी। और इसी समय आईएमए भारतीय सैन्य एकेडमी यानी इंडियन मिलिट्री एकेडमी पर भी डाक टिकट जारी हुआ था। डाक टिकटों से बहुत बार क्वेश्चन आते हैं, जैसे हम बात करेंगे तो 2001 में डाक टिकट जारी हुआ केदारनाथ पर, ठीक है, 2003 में जारी हुआ बद्रीनाथ पर, ठीक है, 1977 में हुआ था बुरांश पर, 75 में हुआ था, 1975 में हुआ था मुनाल पर, ठीक है, 2016 में हुआ गढ़वाल राइफल्स पर, 2017 में हुआ कुमाऊं राइफल्स पर, ठीक है। इस तरीके से डाक टिकटों से क्वेश्चन बनते हैं। उत्तराखंड की निम्न झीलों में कौन सी एक त्रिभुजा आकार है? केदारनाथ, ये चार ऑप्शन है आपके पास, आंसर बताऊंगा सीधा सीधा। भीमताल, ठीक है, भीमताल है त्रिभुजाकार, और साथ ही साथ बहुत बार कहा जाता है सी का आकार भी बनाती है। दोनों ही चीजें याद रखनी है, त्रिभुजाकार भी और सी का आकार भी बनाती है, ठीक है। हो सकता है अगर आप कर्सिव राइटिंग का सी बनाए इस तरीके से तो ये भी तीन कोने हो गए, एक ये हो गया, दूसरा ये, तीसरा ये, और सी भी बन रहा है, तो हो सकता है इस तरीके से भी कुछ हो। उत्तराखंड की निम्न झीलों में कौन सा ताल नौ कोनों वाला है? नौकुचिया ताल, भीम ताल, गिरी ताल या फिर झिलमिल ताल। तो नौ कोनों वाला सीधा सीधा दिख रहा है नौकुचिया ताल। उत्तराखंड की कोसी नदी सहायक नदी है गंगा, रामगंगा, शारदा या इनमें से कोई नहीं। तो उत्तर प्रदेश में मिलती है रामगंगा से कोसी नदी, ठीक है। और कोसी नदी का जो बेसिन है, कहते हैं नदी बेसिन होता है, जो कोसी नदी का जो बेसिन है उसे कुमाऊं में धान का कटोरा कहा जाता है, धान का कटोरा, ठीक है, धान का कटोरा कहा जाता है। निम्न में से कौन सी नदी हिमनद से नहीं निकलती है? तो इसका आंसर भी बनेगा ऑप्शन सी कोसी। कोसी निकलती है धार पानी धार नामक स्थान से, वो एक ग्लेशियर नहीं है। मंदाकिनी नदी किस जल प्रवाह मुख्य नदी से संबंधित है? तो मंदाकिनी किससे संबंधित है तो ये आप बता ही देंगे, अलकनंदा और मंदाकिनी का संगम होता है रुद्रप्रयाग में। पीछे क्वेश्चन भी करा शायद से हमने। रामनगर को किसने बसाया? तो रामनगर को राम ही बसाएंगे, तो रामनगर को बसाया था रामजी साहब, रामजी साहब ने। और इसका आंसर होगा ऑप्शन बी रैमजे। रैमजे का कार्यकाल हर बार बताऊंगा जब भी होगा, 1856 से 84, रट लेना है, याद कर लो। भिलंगना नदी का उद्गम स्थल है खतलिंग हिमानी का, भुवंड ताल, गौना ताल या सप्तऋषि ताल। तो खतलिंग ग्लेशियर से निकलती है आपकी भिलंगना नदी और टिहरी में आकर भागीरथी से मिल जाती है और प्रयाग बनाती है, जिस प्रयाग को हम कहते हैं क्या? गणेश प्रयाग, गणेश प्रयाग, ठीक है ना, गणेश प्रयाग। देवप्रयाग से हरिद्वार तक गंगा की लंबाई कितनी है? ऑप्शन डी 96 किलोमीटर लंबाई है देवप्रयाग से हरिद्वार तक की। बात करेंगे भागीरथी की, तो भागीरथी की लंबाई है 205 गौमुख से देवप्रयाग तक। अगर हम दोनों को ऐड करते हैं तो ये बनता है 301 एक, ठीक है ना, छह और पांच ग्यारह, एक, नौ और एक दस, जीरो, तीन, तीन सौ एक किलोमीटर बनता है टोटल लंबाई। तो तीनों तरीके से आपको ध्यान रखना है। अलकनंदा में सर्वप्रथम कौन सी नदी मिलती है? तो देखिए अलकनंदा आ रही है सतोपंथ से, उसी के थोड़ा सा पास में निकलती है कौन सी? लक्ष्मण गंगा। कहां से? हेमकुंड के आसपास, हेमकुंड जो झील है वहीं से निकलती है लक्ष्मण गंगा। तो सर्वप्रथम मिलती है लक्ष्मण गंगा। राज्य में प्रकाशित प्रथम दैनिक पत्र है आज का पहाड़, सत्यपथ, पर्वतीय या इनमें से कोई नहीं। तो प्रथम दैनिक पत्र यानी ऐसा पत्र जो रोज छपने लगा। समाचार पत्रों का बहुत बड़ा योगदान रहा है उत्तराखंड के स्वतंत्रता, राज्य स्वतंत्रता आंदोलन में और वैसे भी स्वतंत्रता आंदोलन में। तो आंसर बनेगा ऑप्शन सी पर्वतीय, ठीक है ना। पर्वतीय आया था उन्नीस सौ तिरपन में। कहां से आता था? तो ये आता था नैनीताल से, और इसके संपादक थे विष्णु दत्त उनियाल, विष्णु दत्त उनियाल, ठीक है। रक्षा शोध संस्थान किस जनपद में स्थित है? तो यह है आपका ऑप्शन ए उधम सिंह नगर में। कैसे याद करेंगे? तो देखिए उधम सिंह नगर आपका सबसे नीचे है, तो उत्तर प्रदेश से मानना है, ठीक है ना, सोचना नहीं सच में, सिर्फ इमेजिन करना है कि उत्तर प्रदेश से क्या हो गया, हमला हो गया, तो हमारी रक्षा कौन करेंगे? उधम सिंह नगर वाले करेंगे, यानी रक्षा शोध संस्थान उधम सिंह नगर में है। काली नदी की अंतिम सहायक नदी जो राज्य में प्रवाहित होती है, काली, लधिया, पूरी, तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी लधिया आखिरी सहायक नदी है जो उत्तराखंड के अंदर किससे मिलती है? काली से मिलती है, ठीक है। लिपुलेख पास कहाँ स्थित है? उत्तरकाशी, चमोली, पिथौरागढ़ या फिर बागेश्वर। तो पिथौरागढ़ और तिब्बत को जोड़ता है लिपुलेख दर्रा, ठीक है। एक समय पर यहाँ पर भोटिया लोग व्यापार करते थे इससे चीन के साथ। राज्य में उत्पादित मंडुआ कोदे को कोदा अनाज निर्यात किया जाता है, तो ये किया जाता है आपका ऑप्शन ए जापान में। तो लगा सकते हैं जापान के लोगों को हमारा प्रोडक्ट कितना पसंद आ रहा है, क्योंकि जो मंडुआ होता है वो बहुत ही हेल्दी चीज है, बहुत ही स्वास्थ्यवर्धक चीज है, गेहूं से भी ज्यादा अच्छी रोटी होती है मंडवे की। किस केदार के कपाट बारह महीने खुले रहते हैं? ठीक है ना, कपाट बंद होते हैं जैसे, तो लेकिन एक केदार है जिसके कपाट खुले रहते हैं बारह महीने, और वो है आपके कल्पेश्वरनाथ, जहां पर शिव जी की जटाओं की पूजा की जाती है। बात करेंगे मदमहेश्वर की, तो मदमहेश्वर का शीतकालीन आवास है उखीमठ। बात करेंगे केदारनाथ की, तो केदारनाथ का शीतकालीन आवास भी है उखीमठ। और बात करेंगे तुंगनाथ की, तो तुंगनाथ जाते हैं कहाँ? मक्कू मठ, ठीक है। उत्तराखंड का भगीरथ कहा जाता है रैमजे ट्रेल हॉस्टिंग बीबी काटले, तो पीबी काटले को कहा जाता है भगीरथ उत्तराखंड का। क्यों? जिस तरीके से भगीरथ ने स्वर्ग से गंगा को उतारा था अपने पूर्वजों के उद्धारण के लिए, उसी तरीके से पीबी काटले ने बनाई थी गंग नहर, ठीक है, लोगों की सिंचाई व्यवस्था के लिए।
पहाड़ का अंबेडकर कहा जाता है, चार ऑप्शन आपके सामने है, इसका आंसर बनेगा ऑप्शन सी मुंशी हरि प्रसाद टमटा। क्यों? जिस तरीके से अंबेडकर जी ने दलितों के लिए काम किया, उसी तरीके से राज्य में हरि प्रसाद टमटा जी ने दलितों के लिए काम किया था। राज्य में दुग्ध एवं दुग्ध उत्पादों को किस ब्रांड नेम से बेचा जाता है? तो ये बेचा जाता है ऑप्शन बी आंचल नाम से। तो अगली बार जब भी आप आंचल नाम से किसी दूध का पैकेट खरीदे या दही खरीदे तो गर्व के साथ कहें कि हमारे राज्य का उत्पाद, यानी हम गवर्नमेंट खरीद रहे हैं। हर्षदेव औली को विभीषण किसने कहा था? बीडी पांडे, चार ऑप्शन आपके सामने है, आंसर बनेगा सीधा राहुल सांकृत्यायन। ठीक है, हाँ, राज्य में कंडाली कुश्का की सब्जी, कंडाली, ठीक है ना, जो गांव में रहने वाले व्यक्ति हैं उन्होंने अपनी, हो सकता है अपनी मम्मियों से कंडाली के डंडे से मार भी खाई हो या फिर उन्हें आते जाते कभी कंडाली लगी भी हो। तो कंडाली का साग भी बनाया जाता है और वो किसके लिए लाभदायक है? तो ये है आपके एनीमिया रोग के लिए। एनीमिया रोग में नाशक बनता है और साइंटिफिक नेम है आर्टिका, आर्टिका डायोका, आर्टिका डायोका कंडाली का साइंटिफिक नेम है। ये थे उत्तराखंड से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन। ऐसी ही जानकारी के लिए जुड़े रहिए Pathshala Rishikesh से। सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, बेल आइकन दबाइए और टेलीग्राम ग्रुप Pathshala Rishikesh group C join कीजिए, जहां पर रोज रात साढ़े नौ बजे क्विज होती है, उससे भी आपकी प्रैक्टिस मजबूत होगी। धन्यवाद।